हेलो दोस्तों, welcome back to Gusain vlogs. तो कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग स्वस्थ मस्त व्यस्त होंगे। तो मैं भी अपने काम में व्यस्त हूँ, मॉर्निंग के काम में। आज सैटरडे है और ऋषु पीयू की स्कूल की तैयारी हो चुकी है और मैंने उनके लिए बनाया आज उनका मनपसंद चीला। काफ़ी दिन से वो सब्ज़ी रोटी लेके जा रहे थे तो बच्चे भी बोर हो गए थे, तो मैंने सोचा आज क्यों ना इनके लिए बेसन का चीला ही बना दिया जाए। तो इसमें ये लोग दोनों खुश भी बहुत रहते हैं। तो उसके साथ मैंने इनको सॉस दे दिया था और इनका टिफ़िन भी पैक कर लिया था। तो लंच पैक करने के बाद अब मुझे बनाने थे पीहू के बाल, तो मैंने फटाफट से पीहू के बाल बनाए और रेडी किया। और इसको अपने ना वाइट रबर नहीं मिल पा रहे थे। जब भी इसको सैटरडे आता है ना, इसके राइट वाइट रबर ही पता नहीं कहाँ गुम हो जाते हैं, फिर बोलती है शॉप से। तो आज मैंने ऐसे ही भेजा, मैंने कहा जब जाओ एक दिन पनिशमेंट मिलेगा ना तो अपने आप ही होश ठिकाने आ ही जाएंगे। उसके बाद मैं ना बच्चों को स्कूल बच्चे गए और मैं भी दूध लेकर के आ गई। दूध को मैंने छन्नी से छान लिया और गर्म होने के लिए रख दिया टाइम से। और इसके बाद ना पता क्या होता है, स्कूल जैसे ही बच्चे जाते हैं ना उसके बाद मुझे ना नींद आनी शुरू हो जाती है। नींद के झोंके, पता नहीं क्यों मुझे इतनी ज़्यादा नींद आती है। भाई हमारे अड़ोस पड़ोस में तो लोग इतनी जल्दी उठ जाते हैं ना कि भाई क्या ही बोले। और अच्छी बात भी है, सुबह जल्दी जल्दी उठ जा, जाते हैं, जल्दी काम हो जाता है ना, तो ठंड ठंड में अच्छा भी रहता है। मगर मैं मैं ना थोड़ा आलसी हूँ, आपको पता ही है। कभी बस क्या ही बोलूँ, मैं कुछ नहीं बोल सकती हूँ, आपको पता ही होगा। <laughs> इतने दिन से आप लोग मेरे ब्लॉग भी देख ही रहे हैं। तो मुझे नींद बहुत ज़्यादा आती है। फिर मैंने सोचा कि नहीं यार, आज मैं भी नहीं सोती हूँ, क्योंकि सोने से टाइम भी बहुत ज़्यादा हो जाता है, मेरा काम छूट जाता है। उसके बाद मैं छत से लेकर के आ गई थी कपड़े, छत वाले रूम से मतलब, और ये कल वाले कपड़े थे, बहुत ज़्यादा हो गए थे, तो मैंने सोचा थोड़ा ये तय करके रख देती हूँ। तो इनको मैंने तय करके लगा दिए। कपड़े धोने में इतनी दिक्कत नहीं आती जितनी कि ना तय लगाने में आती है। मुझे तो बहुत ज़्यादा आती है, आपको पता नहीं आती होगी नहीं आती होगी। वैसे जल्दी लगा लेती हूँ मैं, जब काम करने पे आ जाओ ना तो वो फटाफट से हो ही जाता है, और सुस्ती आ जाती है ना फिर सच में ही मन नहीं करता। तो मैंने ये काम तो अपना कर लिया था कंप्लीट। और ये देखिए अब बेडशीट वगैरह भी ठीक करके घर कितना अच्छा लगता है ना, नहीं तो सुबह सुबह इतना बिखरा बिखरा होता है ना, क्या ही बोले। उसके बाद मैंने चाय बना ली थी और ये थोड़ा सा ठेकुआ जिसको बोलते हैं ना, जो मैं कोटद्वार से लाई थी, तो ये खाया और ना फिर सुस्ती जैसी आ रही थी। उसके बाद फिर मैंने सोचा छोड़ो सुस्ती और लग जाओ अपने काम पे। बर्तन वर्तन धोए और सिंक को अच्छे से धो दिया, क्योंकि सिंक गंदा हो रहा था ना। हर दो दिन बाद इसको धो लेती हूँ, क्योंकि हो ही जाता है गंदा, बच्चे ब्रश फेस वॉश वगैरह करते हैं तो गंदा हो ही जाता है। तो अब मैंने थोड़ा सा इसमें डाल दिया था सर्फ और अपने सिंक को अच्छे से रगड़ रगड़ के रगड़ रगड़ के कर दिया था साफ़। आप कैसे करते हैं अपने सिंक को क्लीन, मुझे ज़रूर बताइएगा। मैंने तो देखो ऐसे कर दिया, थोड़ा सा सर्फ डाला और हो गया क्लीन एंड क्लियर। तो इसके बाद अब मैं ले आ आई थी पोचा, और दोनों रूम में मुझे लगाने थे अच्छे से पोचा। तो पोचा लगाते हैं और आज मैंने पोचे में ना थोड़ा सा एक नमक भी डाल दिया था, एक स्पून, क्योंकि हफ्ते में एक बार मैं ऐसा ज़रूर करती हूँ, आपको पता ही है। जो लोग मेरे व्लॉग्स देखते होंगे तो उनको ज़रूर से पता होगा। तो मैंने डाल लिया था अच्छे से, फ़ैन ऑन कर दिया था, लाइट ऑन कर दी थी दोनों रूम की, और अच्छे से झाड़ू पोछा किया था मन लगा के खूब।
हफ़्ते में दो बार मैं खूब मन से झाड़ू पोछा करती हूँ और बाकी तो मैं शॉर्टकट ही कर देती हूँ, क्योंकि बेड के नीचे डस्ट वगैरह हो जाती है ना तो मन से करना भी पड़ता है, क्योंकि मच्छर वगैरह हो जाते हैं। और ये हो गया हमारा घर क्लीन एंड क्लियर, देखिए कितना प्यारा लग रहा है। और फिर आ गए मेरे ये कपड़े जो मैं अभी पूजा करने के बाद छत से लेकर आ गई हूँ। गुसाई जी भी ब्रेकफास्ट करके चले गए हैं, उन्होंने सिर्फ एक ही पराठा खाया आज और थोड़ी सी सब्जी बीन्स की। फिर वो चले गए और मैंने सिर्फ चाय और वही ठेकुआ ही लिया था थोड़ा सा, बस मेरा उसी से हो गया था, मन नहीं हो रहा था। फिर उसके बाद मैंने सोचा अब तय वय कर देती हूँ, पूजा करके आई, तय किए कपड़ों के अच्छे से। कपड़े देखिए दिन भर में कितने कपड़े हो जाते हैं। आपके घर में भी ऐसे ही होते हैं कि हमारे घर में तो सच में बहुत ज़्यादा होते हैं। और अब टाइम भी हो गया था तो मुझे अब शॉप में भी जाना था, तो इसलिए मैंने सोचा फटाफट से कपड़े तय लगा लेती हूँ, नहीं तो अपनी और इनको उनकी जगह में सेट कर देती हूँ। बच्चे आएंगे तो फिर अपने अपने कपड़े ढूंढते ही हैं और इन इस इन कपड़ों को पता है क्या करना पड़ता है मुझे, जो आज के धुले हैं उनको सबसे नीचे रखना होता है, ताकि ये क्या करें, जो ऊपर वाले कपड़े होते हैं ना उनको तो पहन लेते हैं और जो नीचे होते हैं उनको निकालते ही नहीं। इतने आलसी होते हैं ना बच्चे, हमारे बच्चे तो बहुत आलसी हैं। आपके हैं या नहीं है, कैसे हैं, आलसी है या नहीं है, ज़रूर बताइएगा। सच में मेरे तो बहुत आलसी है, बहुत दुष्ट प्रकृति वाले हैं, बिना डंडे के मानते ही नहीं है। और एक दो दिन से क्या हो रहा था ना, मैं कपड़े धो रही थी और ऊपर वाले रूम में ही जमा कर रही थी, जो ज़रूरी वाले कपड़े थे वो लेके आ जा रही थी, इसलिए कपड़े कुछ ज़्यादा ही हो गए आज। तो सोचा आज तो इनकी तय लगा के रखी दूँ फटाफट से। आज सोई नहीं ना तो देखो इतना काम मेरा फटाफट से हो गया। सो जाती हूँ ना मैं एक घंटा स्कूल के बच्चों को स्कूल छोड़ने के बाद, तो फिर ना काम रह ही जाता है। होता तो है ही ऐसा, मगर क्या करें, मुझे नींद बहुत बहुत ज़्यादा प्यारी है। <laughs> और कुछ ना मौसम भी आजकल इतना अच्छा हो रहा है कि बस क्या ही बोले, बादल बादल लगे हुए हैं, हाँ धूप का नामो निशान नहीं है, तो ऐसा मौसम तो सच में ही बहुत अच्छा लगेगा ना, वो भी गर्मियों में।
ओहो आंटी, आज तो आप बड़े कपड़े तय लगा रही हो, बहुत ज्यादा नहीं हो गए क्या आज?
हाँ मिंकू, ये तो तुम सही बोल रहे हो, आज कपड़े बहुत ज़्यादा ही हैं, सच में ही ज़्यादा है। तो चलो मिंकू मैं जाती हूँ, तुम घर पे रहना। और इसी के साथ मैं अब रेडी होकर के मुझे जाना है शॉप में, और आज के व्लॉग की भी एंडिंग करती हूँ। अगर आपको हमारे व्लॉग्स, मिनी व्लॉग्स पसंद आते हो तो please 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 like share comment ज़रूर करते रहिएगा, लाइक करते रहिएगा, कमेंट भी करते रहिएगा, शेयर भी करते रहिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारे व्लॉग्स कैसे लगते हैं। तो चलिए अब इसी के साथ मैं चलती हूँ शॉप में, और आप व्लॉग को पूरा देखते देखते स्किप मत कीजिएगा, पूरा देखिएगा और अच्छे प्यारे से अपने कमेंट कीजिएगा। बाय बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में।